देखो बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्स में ये कह रहे हैं कि तुम्हारे पास एक एपी है जिसका फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म, फर्स्ट टर्म क्या है बच्चों, तो मैं लिख देती हूँ A is equal to seventeen, ठीक। और ये कह रहे हैं जो इसका लास्ट टर्म है मतलब L is equal to three hundred and fifty, ठीक है, क्लियर। अब ये कहना है इसका जो कॉमन डिफरेंस है डी that is nine, तो मैंने डी लिख दिया नाइन, ठीक है। तुमको एन और एस एन निकालना है, नंबर ऑफ टर्म्स निकालना है और इसका सम निकालना है। तो पहले हम क्या एन निकालेंगे, किस फॉर्मूले से, A N is equal to A plus N minus one into D. A N क्या है यहाँ पे, लास्ट टर्म ले लो, है ना, तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी, ठीक। ये क्या है, फर्स्ट टर्म is seventeen, लेकिन मुझे पता नहीं है ना ये लास्ट टर्म कौन सा टर्म है, तो मैं इसको एन ले लेती हूँ, एन माइनस वन, ठीक। डी है तुम्हारे पास नाइन, ठीक है। ये सेवनटीन इधर ले लो, नेगेटिव में हो जाएगा, तो ये आ जाएगा थ्री फिफ्टी माइनस सेवनटीन हो गया थ्री हंड्रेड एंड थर्टी थ्री, ठीक है। ये हो जाएगा N minus one into nine, ठीक। नाइन मल्टीप्लिकेशन में यहाँ ले लो तो डिवीजन में हो जाएगा, ठीक है। सही ज़रा करो, थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन बचा सिक्स, और ये हो जाएगा सिक्स बचा ना, तो ये आपके पास कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा, राइट, सेवन है ना, थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन, ठीक है, सेवन नाइन ज़ार सिक्सटी थ्री, ठीक। तो ये कितना आ जाएगा, three thirty three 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 upon nine कितना हो जाएगा, thirty seven is equal to N minus one, ठीक। क्या करेंगे अब, ये माइनस वन इधर ले लो तो ये प्लस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थर्टी सेवन प्लस वन हो जाएगा थर्टी एट। तो एन की वैल्यू क्या आ जाएगी तुम्हारे पास, N is equal to thirty eight, right. अब तुमको क्या पूछा गया है, एक एस और पूछा गया है सम। चलो एस और निकाल लेते हैं हम लोग, है ना। एस किस फॉर्मूले से निकालोगे, ये फॉर्मूला भी सही है, इसको भी लगा सकते हैं हम लोग, है ना। ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा, S N is equal to N by two into A plus L. N कितना है यहाँ पर तुम्हारा भी कितना आया, thirty eight by two. First term is seventeen, last term is three hundred and fifty, हाँ ये हो जाएगा थर्टी एट बाई टू, ये कितना हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू नाइन ज़ा एटीन, नाइनटीन इंटू ये कितना हो जाएगा थ्री सिक्स सेवन, ठीक है। सही चल रहा है, इनको मल्टीप्लाई करो तो नाइन सेवन ज़ार सिक्सटी थ्री आ जाएगा तुम्हारे पास, फिर you will get here seven और नाइन सिक्स, ठीक है। तो आपके पास एस एन क्या आ गया बच्चों, ये आ गया सम आ गया इसका तुम्हारे पास सेवन नाइन सिक्स थ्री, ठीक है, सही है। एस थर्टी एट लिख दो इसे क्योंकि हमें एन तो पता ही है, ठीक। चलो अब हम चलते हैं इसके क्वेश्चन नंबर सेवन पर।